नमस्कार, स्वागत करता हूँ एक और फ्रेश वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों से विनती करना चाहूँगा कि आप लोग मेरी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मैं हर दिन सेफ्टी से रिलेटेड वीडियो या नए गाड़ियों के बारे में इंफॉर्मेशन देता रहता हूँ। रफ्तार के आज की वीडियो में हम बात करेंगे गुड़गांव का ये हाईवे। मैं आपको बता दूँ आधा इसका रोड जो है कंस्ट्रक्ट हो चुका है, थोड़ा बहुत बाकी है। Karan Sehgal जो कि एक youtuber है, उन्होंने भी इसकी जानकारी दी। उनके घर के पास ये हाईवे और अक्सर इस हाईवे पर बड़े हादसे होते रहते हैं और कारण उन्होंने बताया कि जो रोड है आधा कंस्ट्रक्ट हुआ है, आधा नहीं हुआ है, तो बैरिकेड्स लगाए गए हैं। लोगों को अंदाज़ा नहीं लग पाता है, यानी कि जो नए लोग होते हैं जो उस एरिया को अच्छे से नहीं जानते हैं तो बहुत ही हाई स्पीड पर गाड़ी चलाते हैं और कहीं ना कहीं ऐसे बड़े हादसे हो जाते हैं। गुड़गांव सेक्टर 99104 की तरफ ये रास्ता कटता है और सीधा रास्ता जाता है जयपुर के तरफ। और यहाँ पर ड्राइवर ने, यानी कि जो Ford Fiesta चला रहे थे, उन्होंने यही गलती की, वो सीधा हाई स्पीड पे निकल जाते हैं जहाँ बैरिकेड्स लगा रहता है और जाके टकरा जाते हैं उनकी गाड़ी बैरिकेड से, जो कि सीमेंटेड होता है। और आप देख सकते हैं गाड़ी कितना ज़्यादा डैमेज हो चुकी है फ्रंट से, साइड से। हालांकि जो गाड़ी के अंदर बैठे थे वो बिल्कुल ही सेफ़ हैं। और मैं आपको यहाँ पर एक और चीज़ बता दूँ, Ford Fiesta की अगर हम बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो फोर्ड की गाड़ियाँ भी यार काफ़ी ज़्यादा सेफ़ मानी जाती थी अगर आप कंपेयर करें किसी और गाड़ी से तो। हालांकि फोर्ड भारत छोड़ के चली गई है, बट कहीं ना कहीं उनकी गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी हमेशा प्रूफ करती है ऐसे हादसों में। तो यार यही मैं कहना चाहूँगा कि अगर रास्ता अननोन है और कहीं ना कहीं आपको गाड़ी हमेशा अपने कंट्रोल में चलानी चाहिए ताकि ऐसे बड़े हादसे ना हो। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। बिना सब्सक्राइब करे बिना मत जाएगा। आप लोग मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी, बस आपको लिखना है R A F T W R seventy eight eleven. Instagram पर मैं डे टू डे लाइफ के बारे में कोई ना कोई अपडेट तो देता ही रहता हूँ, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। और आप लोग मुझे वहाँ पर कोई भी कार के रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं जिसका जवाब आपको मैं जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूँगा। फोर व्हीलर चाहते हैं सीट बेल्ट, टू व्हीलर चाहते हैं हेलमेट जरूर पहने। सेफ्टी नंबर और प्रोडक्ट साइनिंग ऑफ, raftaar7811। जय हिंद, जय भारत।